हेलो दोस्तों, क्या आपने इस तरह की मटरियाँ बनाकर खाई हैं? अगर नहीं खाई हैं तो आप फट झट झटपट इस इस तरह की मटरियाँ बनाकर ज़रूर खाएँ। बहुत ही crispy और खस्ता और ये बहुत ही स्वादिष्ट चीज़ से बनी हुई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सूजी मैंने डबल आधी मात्रा में ली है और दो बाउल भर के मैंने मैदा लिया है, यानी मैदा मैंने आधा किलो लिया है और सूजी को मैंने बस एक बाउल ही लिया है क्योंकि ज़्यादा मात्रा हमें नहीं रखनी है इसमें। और इसमें मोइन इतना डालिए जिससे इसकी लोई बंध जाए अच्छे से और अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसका अच्छे से हार्ड सा डो बनाकर इसको ढककर रख देंगे दस मिनट के लिए। अब यहाँ पर इसके लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो दोस्तों हम इसको मूंग की दाल के साथ बना के रेडी कर रहे हैं मटरी को। तो बस मूंग की दाल को इस तरह से साफ़ सुथरे कपड़े में हम अच्छे से पोंछ लेंगे। जो एक्स्ट्रा इसके ऊपर पाउडर लगा रहता है वह इसमें निकल जाएगा। अभी यहाँ पर गरम कढ़ाई में इसको थोड़ी देर तक रोस्ट कर लेंगे जब तक ये खुशबू ना दे और इसका जब इसका कलर चेंज हो जाएगा, इसको ठंडे होने के बाद हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। और यहाँ पर सौंफ, जीरा, हल्दी पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालकर इसका एकदम पाउडर फॉर्म पीस लेंगे। एकदम दरदरा सा नहीं पीसना है, थोड़ा सा महीन पीसना है, बारीक सा पीसना है पाउडर टाइप का। तो बस हमारा ये पाउडर फॉर्म में हमारा ये पाउडर बन के रेडी हो चुका है। अब इसको दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र करके हम इसमें थोड़ा सा पानी का छिड़काव कर देंगे, जैसे हम गुजिया के लिए पेस्ट बनाते हैं वैसे। तो इसको तैयार होने में काफ़ी टाइम लग चुका है और इस इतने में हमारा डो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसकी एक बड़ी सी लोई लेंगे, उसको अच्छे से बेलेंगे और बेलना हमें थोड़ा सा मोटा ही है और इसके ऊपर जो दाल का पाउडर हमने बनाया है उसको इस तरह से फैला देंगे और इसको थोड़ा सा बिखरने ना दें और इसको इस तरह से पुश करते हुए हाथ की मदद से या बेलन की मदद से दबा दें, एक दो बार बेलन चला दें तो ये अच्छे से दब जाएगा और ये निकलेगा नहीं रोटी के ऊपर से। इसके बाद दूसरी स्टेप, वो स्टेप आती है कि इसको हम इस तरह से पीछे से एक साइड से रोल करते जाएँगे। इस इस तरह से हमारी ये डबल लेयर वाली एक मटरी बन के रेडी हो जाएगी, जो कि काफ़ी खस्ता और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती है। अब इसकी चारों साइड हम दबा देंगे अच्छे से, जो कि निकले ना। अब इसको इस तरह से ऊपर से रोलर पर इस तरह से बेलन फेरते जाएँगे, जिससे ये इसकी चौड़ाई डबल हो जाएगी, बेलते जाएँगे। क्योंकि ये डबल लेयर है तो ये बेल, बेलने के बाद फटेगी नहीं, ना टूटेगी। तो बस इस तरह से जितना हम इसको बेल सकें उतना हम इसको बेल लेंगे।
आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ और पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना हाँ बिल्कुल ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स शेयर भी करें। आप मेरी वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करें और आप भी इस तरह की मटरियाँ बनाकर देखें और खाएँ। बहुत ही crispy और खस्ता बनकर रेडी होती हैं, जो कि आपके घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगी। अब बस इन मटरियों को आप चाय के साथ खा, कभी भी भूखे पेट में, कभी भी खा, सुबह के नाश्ते में, शाम के नाश्ते में कभी भी खा खा सकते हैं। बच्चों की तो बच्चों की तो ये फेवरेट डिश है और ये बहुत हेल्दी भी रहती है क्योंकि ये मूंग दाल से बनी हुई है। तो बस इस तरह से मैं इनको अच्छे से कट कर लूँगी और आप देख सकते हैं लेयर बाय लेयर इनकी बनी है और पूरी दाल भी इनके अंदर एकदम चिपकी हुई है, जो कि फ्राई करने में बिल्कुल बाहर नहीं निकलेगी। अब इनको हम बना बना कर इस तरह से फैलाते जाएँगे। दूसरी तरफ़ मैंने ऑयल गरम करने के लिए छोड़ दिया है हाँ जो कि एकदम तेज़ गरम हो चुका है और इनको हमें बिल्कुल मीडियम मीडियम आंच पर ही फ्राई करना है। अगर हाई फ्लेम पर हम इनको फ्राई करेंगे तो ये जल भी सकती हैं और इनमें कच्चापन रह जाएगा। और ये मटरी अगर कच्चापन रह गया तो बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाएँगी, जो कि खाने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं। तो बस याद रखना है हमको यही कि हमें इन मटरी को हमेशा मीडियम आंच पर ही फ्राई करना है। बहुत टाइम लगता है, लेकिन एकदम crispy और खस्ता फ्राई होती हैं इस तरह से। बस थोड़ा सा ही टाइम लग जाता है ज़्यादा। एक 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 तरफ़ से ये ये गोल्डन ब्राउन हो जाए तो बस दूसरी तरफ़ इनको पलटना है, फिर इनको हमें जल्दी जल्दी ही पलटना है। तो दोस्तों, जिन्होंने मुझे लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है, वे अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब मुझे करें। और आप मेरी वीडियो को वॉच करते हैं तो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है और मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। तो आपके घर में इस तरह से आप भी मटरी, इस तरह मूंग दाल की खस्ता मटरी ज़रूर बनाकर खाएँ, जो कि खाने में और देखने में दोनों में ही टेस्टी और यम्मी लगती हैं। और इसको चाय के साथ स्नैक्स में खाएँ। और ये हमारी गो, गोल्डन crispy खस्ता मटरी बनकर रेडी हो गई। तो इंजॉय मटरी के साथ। Thank you and bye bye.